गुड मॉर्निंग फ्रेंज्स कैसे हैं आप सभी तो सागत करती हो आप सभी का माय के बंधन ब्लॉक्स में तो कल का ब्लॉक कंट्यूरी करते वे सुबह के आड़ बज रखें और मौसम कुछ ऐसा हो रहा है आज हल्दवानी में यह देखें सामने से सूर्योदय हो गया है और सामने है मंदिर सुबह के आड़ बज रखें और बच्चे हो गए इसकुल को तेहार काजल और कृष्णा क्या हो गया नियुरा मन इसकुल जाने का हो रहा है गुद मॉनिंग तो बोल देगा है और क्रिस्ना पे रेडियो गया है सूच बहन रहा है स्कुल के रेडियो गया है मम्मी छोड़के आएगी इनको अभी इनकी और तो दोस्तों साड़े ग्यार बजे की ट्रेन मेरी तो नास्त वास्त करके निकलूंगे मैं साड़े दस में यहां से और बच्चे जा रहे हैं स्कुल और बैठ गई है इसकुल के लिए स्कुटी और बैनी का बैग ला रहा है दद्दा अंदर से रखाया रखाया टीफन टीफन रखाया उसने बाटर बदल भी रखाया बाई तो फेंस नंदी चली गई है बच्चों को इसकुल छोड़ने के लिए और अभी आ जाएगी थोड़े देर में और तब तक मैं थोड़ा बहुत तयारी कर लेती हूं अपनी क्योंकि मुझे भी निकलना है अभी थोड़ देर में साड़े दस बजे के आसपास जाओंगे मैं सव्फ सुबऑ के दस बज चुके है तो फेंस सुबबे के दस बज गए हैं और हमने नासता वासता कर लिया है और अभी साड़े दस बजे मैं यह इस टेसन के लिए रेल्वे स्टेशन के लिए हलद्वानी से यह मेरी ट्रेन और हमारे गाउंचाना का मेरा बहतिशा लगता तो अब जाती हुच छत से नीचे और पैकिंग का गया तो हुई गई है नास्ता भी हो गया है बस अब ऑट वाले का इंतजार है उसको फॉर्ण तो आगे ये मेरी टुक टुक और ये हमारे बती जी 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 तर हो ठीका क्यों नी बनाओ अब तो मैं जाने लग गई हूँ रिल वेस्टेशन के लिए प्रहे बनाओ गई है नास्ता भी हो गई है तो एक गई है आगे लगई है नास्ता भी हो गईए काथ बड़ा, लगनाउ, जन्वें, वाया, लालपोर, वरेग। हलिता है यह डिसकाज सब्सक्राज़ं आजवर में एंगा, म है खिली सब्सक्राज़, यह infinus knowledge। और नीचे से पहाड़ी आंटी लोग बैठे वे हैं बहुत अच्छी बाते कर रहे हैं मैं जा रहे हैं और मैं उपर हूँ और ट्रेन में मिली मुझे च्छोटी सिस्री देखे कैसे टुक टुक करके देख रहे हैं मेरी तरफ और अब मैं खारी हूँ माई फैवरिट नमकीन और इसके साथ प्यूंगी यह देखे यह मुझे अब एक लड़के ने दिया था जो हल्दवाने से बैठा था मेरे साथ 10 में पढ़ता है लखनव तो इसको प्यूंगी तीन बज़ गया है तो लंच रखाया मेरे ले नंदी ने तो मैं खा ले थी हूँ अब तो हम पहुंच गए लखनव इस्टेशन में और मेरे बेटा है मुझे लेटा की साथ में और ददा थोड़ा आगे पहुंच गया है मेरे जेड जी और मा का बेग पकड़ लिया है बेटे ने देखिए ददा और सर्यान साइब है मुझे स्टेशन लेने के लिए स्कूटी लेके तो अब हम चल रहे हैं कमरे के ओर और यह है लखनव का रेलवे स्टेशन जो काफी बड़ा है देखिए और काफी खुबसूरत भी है कर देखिए और का रेलवे स्टेशन लेके बड़ा है तो फाइनली मैं पहुंच गई हूं लखनव और आर्मी एरिया में रहते हैं ददा लोग पहुंच गई हूं कमरे में देखिए और यह मेरा बड़ा बतीजाब यह मेरी बतीजी है हमारी दीदीजी है जिठानी जी बड़ी तो दोस्ता में पहुंच वीजो लखना हो यह है मेरे बेटे देखिए अभी अभी पहुंच वीजो तो पहुंच के बस कपड़े भी चेंच निका रहे अभी पहुंच वीजो ज़स्त और यह हमारी दीदीजी है तो यह मेरी दीजी देखिए और बाकी बाद मताऊंगे आपका अभी पहुंच यह हूं ठक गए चलो और यह है हमारे ददा बाई लाइक सब्क्राइब तो आप खाना खाने की तैयारी चल रही है सब लोग खाना खाने के लिए बैठे वे नीचे और स्वीट डिस में बनाया गाचर का हलवा और सबजी बनी है पालक पनीर की तो सबसे पहले बैठी हुई है मेरी भतीजी नेहा और उसके बाद है हर्चित मेरा भतीजा फिर है मेरा बेटा सरयांश और फिर ददा और दीदी बैठे वे हैं दोनों मेरे जेट और जेठामी जी जाजर का हलवा के रसम लाई है और बाल मिठाई भी है विदाल बाला पनीर पे कॉंसेंट्रेट करते हैं तो खानावाना खाके हम लोग घूमने के लिए बहर थोड़ दिर घूमते हैं उसके बाद सुएंगे यह मेरा बतीजा बतीजी और मेरा बेटा पहुंच गया आगे लिस्तु तो फ्रेंस रात का खानावाना खाने के बाद हम थोड़ा बहुत घूमने गए थे घूम फिर के हम आ गये हैं वापस यहीं पर कमरे के पास तो अब आपको मैं कल सुबह दिखाओंगी यहां का में नई वीडियो के साथ तब तक आप सबीडों अपना ध्यान रखेगा अगर आपको आज का व्लोग पसंद आए तो एक लाइक कर दिजिए या कमेंड कर दिजिएगा मिलता है नई व्लोग uh